सदर थाना क्षेत्र के गांव की विवाहिता से घर में घुसकर छेड़छाड़, महिला थाने में मुकदमा दर्ज। Churu के सदर थाना क्षेत्र के गांव की शादीशुदा महिला से घर में घुसकर छेड़छाड़ और तोड़फोड़ करने का मामला सामने आया है। पीड़िता की रिपोर्ट पर महिला थाने में नामजद आरोपियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है। महिला थाने के हेड कांस्टेबल सुरेंद्र रेड्डू ने बताया कि गांव की महिला ने रिपोर्ट दी कि 25 नवंबर की शाम को वह घर पर खाना बना रही थी, तभी गांव के ही रविंदर, राकेश, अनिल, प्रमोद, शीशराम लाठी और लोहे के पाइप लेकर जबरदस्ती घर में घुस गए और तोड़फोड़ शुरू कर दी। जब महिला बाहर आई तो आरोपियों ने उसे पकड़ लिया और उससे अश्लील हरकतें शुरू कर दी। महिला के शोर मचाने पर वहां लोग इकट्ठा हो गए, जिन्हें देखकर आरोपी मौके से फरार हो गए। जाते जाते उन्होंने महिला को जान से मारने की धमकी दी। बहरहाल महिला थाना पुलिस ने आईपीसी की धाराओं में मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।